तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है RITESH KUMAR SAH, स्वागत करता हूं आपके और मेरे यूट्यूब चैनल में। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों कि यहाँ पे एक्सिस बैंक का जो भी अकाउंट ओपनिंग का सर्विस दिया जा रहा है किसी भी AEPS में, तो वहाँ पर जो है एटीएम मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कौन सा अकाउंट खोलेंगे जिससे कि हमें फ़ायदा होगा और ग्राहक को भी फ़ायदा होगा, और इसका चेकबुक कैसे मिलेगा, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों कि यहाँ पर क्या क्या जो इसकी क्वेरीज है जो आप जानेंगे तो आपको भी फायदा होने वाला है और आपके कस्टमर को भी। तो इसी के बारे में हम जानेंगे आज की वीडियो में। तो अभी तक हम चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले ताकि इस तरह के नए नए वीडियोस मैं आप तक लाता रहूं और आप इसका लाभ ले सकें। तो यहाँ पे मैं बता दूं दोस्तों कि एक्सिस बैंक का जो अकाउंट ओपनिंग का सर्विस आया हुआ है जिस जिस भी एपीएस में, वहाँ पर दोस्तों आपको दो ऑप्शन आया हुआ है, एक करंट अकाउंट ओपनिंग का और एक सेविंग अकाउंट ओपनिंग का, जो कि आप कस्टमर का खोल सकते हैं। ये नहीं टीडीएस फ्री वाला नहीं, जो कि आप अपना खोलते हैं, टीडीएस फ्री अकाउंट नहीं, कस्टमर के लिए दो अकाउंट ओपनिंग का आया हुआ ऑप्शन, एक जो है सेविंग अकाउंट, एक है करंट अकाउंट। जी हाँ दोस्तों, ये दो अकाउंट है। अगर आप कस्टमर के लिए खोल रहे हैं दोस्तों तो करंट अकाउंट मैं बता दूं दोस्तों, करंट अकाउंट बिजनेस पर्पस के लिए यूज होता है और सेविंग अकाउंट पर्सनल यूज के लिए होता है दोस्तों। तो अगर आप ऐसे किसी व्यक्ति का खोल रहे हैं जो कि ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं है, ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, तो मेरा सजेशन रहेगा दोस्तों कि आप उनका सेविंग अकाउंट ही खोलें। जी हाँ दोस्तों, अब सेविंग अकाउंट में दोस्तों मैं बता दूं दोस्तों कि आपको मिलने क्या क्या वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों सेविंग अकाउंट का जब आप अकाउंट ओपनिंग करते हैं एक्सिस बैंक का, तो यहाँ पर आपको एटीएम दिया जाता है जो कि बैंक की ओर से। आप जैसे अकाउंट खोल लेते हैं तो आपको बैंक की ओर से एटीएम बाय पोस्ट भेज दिया जाता है आपके घर पे 10 से 15 दिन के अंदर में, या फिर अगर लेट होता है तो वो बाय डिफ़ॉल्ट कुरियर वाले की तरफ से लेट होता है, लेकिन उनके तरफ से जल्दी ही प्रोसेस कर दिया जाता है। तो मिनिमम 15 से 20 दिन का समय लगता है, वो आपके दिए गए एड्रेस पे पहुंच जाता है। फिर उसके बाद बात करें तो चेकबुक। जी हाँ दोस्तों, चेकबुक के लिए दोस्तों आपको अप्लाई करना होता है। अगर आप अप्लाई नहीं करते हैं तो चेकबुक आपको नहीं भेजा जाएगा। जब आप अकाउंट ओपन करते हैं उसी समय आपको चेकबुक के लिए भी अप्लाई करना होता है। अब तीसरा बात, यहाँ पर आप इस जो अकाउंट खोल रहे हैं इस पे डीबीटी यानी कि आप जितना भी डायरेक्ट मनी ट्रांसफ़र होता है, यानी गवर्नमेंट का जितना भी पैसा वगैरह आता है सरकारी योजना का, वो भी आप इस पे ले सकते हैं, जिसके लिए आप आधार सीडिंग का भी इस पे ऑप्शन दिया गया, आधार सीडिंग भी आप अपने से खुद से कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात करें बैंक पासबुक का, क्योंकि अधिकतर एजेंट और ग्राहक का बैंक पासबुक का डिमांड रहता है दोस्तों। तो मैं बता दूं दोस्तों कि यहाँ पर बैंक पासबुक जो है सीएसपी या एजेंट नहीं देगा, कोई भी कंपनी का जो काम कर रहा है और वहां से अकाउंट ओपन कर रहा है, तो वहां पर ही आपको जो है ए, इसका जो है बैंक पासबुक वो नहीं दे सकता है। उसके लिए अगर आपको बैंक पासबुक लेना होगा दोस्तों तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो जो भी अकाउंट ओपन होगा उसका एक स्क्रीनशॉट यहाँ पर अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड वगैरह मिलता है, तो उसका स्क्रीनशॉट प्रिंट करके आपको कस्टमर को दे देना है। और कस्टमर को आधार कार्ड, पैन कार्ड और वो जो है आप अकाउंट ओपन किया उसका स्लिप, ये तीनों चीज़ लेके अपने जो ब्रांच पे विजिट करना होगा। ब्रांच पे विजिट करने के बाद वहाँ पर उनको केवाईसी करवाना होगा। केवाईसी होने के बाद दोस्तों उनको एक बैंक पासबुक दिया जाएगा। अब यहाँ पर मैं बता दूं दोस्तों, अगर आप किसी भी ग्राहक का करंट अकाउंट खोलते हैं तो आप अपने पास से उसका पैसा नहीं निकाल सकेंगे, क्योंकि मैं बता दूं दोस्तों करंट अकाउंट में एईपीएस की सुविधा नहीं रहती है, तो आप वहाँ पर एपीएस का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। उसको अपने बैंक से ही पैसा विड्रॉ करना होगा चेक बुक के माध्यम से या फिर एटीएम के द्वारा। सेविंग अकाउंट खोलते हैं तो आप वहां से आधार कार्ड के द्वारा भी विड्रॉ कर सकते हैं किसी भी कस्टमर का अपने शॉप पे या अपने घर से। और उसको अगर आप चेकबुक अप्लाई करवाते हैं तो बैंक के द्वारा वो जो है चेकबुक मात्र सौ रुपया भी वो विड्रॉ कर सकता है चेकबुक के माध्यम से दोस्तों। अब मैं बता दूं दोस्तों कि सभी बैंकों का अपना अपना लिमिट होता है जो कि अपने अपने हिसाब से चलते हैं। किसी बैंक का बीस हज़ार का लिमिट रहता है, किसी बैंक का उनचास हज़ार तक का लिमिट रहता है। तो आप चेकबुक के माध्यम से वो बड़ा अमाउंट भी निकाल सकते हैं। एक्सिस बैंक में आप सौ रुपया भी आप विड्रॉ कर सकते हैं चेकबुक के माध्यम से और लास्ट मैक्सिमम उनचास हज़ार तक भी आप विड्रॉ कर सकते हैं। अब यहाँ पर आधार कार्ड से भी आप सेविंग अकाउंट के जो है जरिए आप अपने शॉप से भी कैश विड्रॉ का काम उस उनका कर सकते हैं, बट करंट अकाउंट में ये फैसिलिटी नहीं मिलती है दोस्तों। तो अगर आप भी एक एक्सिस बैंक का अकाउंट ओपन कर रहे हैं अपने ग्राहक का, तो प्रयास करिएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा हम सेविंग अकाउंट ओपन करें। जी हाँ दोस्तों, जिससे कि सेविंग अकाउंट में आपको भी फ़ायदा हो सके और आपके कस्टमर को भी फ़ायदा हो सके और उनको ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। अब आपके मन में एक क्वेरी आती होगी कि जो चेकबुक हम अप्लाई करेंगे, चेकबुक में सिग्नेचर होता है जो कि यहाँ पर अपलोड करने का कहीं ऑप्शन नहीं रहता है दोस्तों, तो आप कैसे करेंगे? जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप जब आप चेकबुक के लिए अप्लाई कर देते हैं, चेकबुक जो आ जाता है तो उसका इस्तेमाल के लिए जो उसमें सिग्नेचर होता है उसको आपको जो है वहाँ पर अपडेट करना होगा, वो भी खुद से आप कर सकते हैं। यहाँ पर जो है एक्सिस बैंक का जो ऑफिशियल एप्लीकेशन है उसके माध्यम से वहाँ पर ओपन करेंगे, वहाँ पर आप बहुत सारे काम कर सकते हैं, जैसे मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं, ईमेल आईडी चेंज कर सकते हैं, बैलेंस इंक्वायरी वगैरह वहाँ से कर सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट देख सकते हैं। वहाँ से ही आपको प्रोफाइल अपडेट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। साथ ही साथ आप वहाँ पर ही एक व्हाइट पेपर में सिग्नेचर करवा लेंगे कस्टमर का और उसको अपलोड कर देंगे, जिसके बाद जो चेकबुक में उनका जो है सिग्नेचर अपलोड हुआ ही आएगा। तो इस प्रकार से आप दोस्तों किसी भी कंपनी का एक्सिस बैंक का अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो इस प्रकार का जो है आपको यहाँ पर ही जो है काम करेंगे तभी आपको भी फ़ायदा होने वाला है और आपके कस्टमर को भी। और इसकी जानकारी जो है जहाँ तक मुझे पत, लग रहा है कि आपको मिल चुकी है, अगर फिर भी नहीं मिली है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आपको भी अगर Spice Money या गो पेमेंट बैंक की आईडी चाहिए तो आप हमें मैसेज, टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं या कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय।